Hello students, welcome to Toppers Zone. आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे class 9th का chapter number 6 Lines and Angles, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Theorem 6.7 को। सो स्टूडेंट्स, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपका कोई भी कंसेप्ट मिस ना हो। तो स्टार्ट करते हैं Theorem 6.7 से। इसकी स्टेटमेंट है the sum of angles of a triangle is 180 degree, और हम इसे शॉर्ट फॉर्म में angle sum property भी बोलते हैं। देखिए इसमें हम एक triangle ड्रॉ करेंगे, एक triangle ले रहे हैं पी क्यू आर और इसमें आपको कंस्ट्रक्शन करनी होगी ये जो लाइन है एक्स वाई। तो देखिए सबसे पहले हम गिवन में लिखेंगे triangle पी क्यू आर, जो हमें दे रखा होगा वो होगा triangle पी क्यू आर, और आपको प्रूव करना है तो टू प्रूव में हम लिखेंगे कि ये जो एंगल 1, एंगल 3 और एंगल 5, ये जो triangle के अंदर आ रहे हैं एंगल्स, इनका सम 180 डिग्री होगा। अब देखो इसमें हमने कंस्ट्रक्शन की कि P से हमने ड्रॉ की एक लाइन, ये जो एक्स वाई है ये पैरेलल होगी क्यू आर के। तो इसका प्रूफ स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहले ये जो एंगल 1 है और एंगल 2 जिसे मैंने हाईलाइट किया हुआ है येलो कलर से, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स होंगे, इसको हमने फर्स्ट इक्वेशन मान लिया। और ये जो एंगल 3 और एंगल 4 है ये भी आपस में इक्वल होंगे, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स है, इसको हम मान लेंगे सेकंड इक्वेशन। अब देखो आपको एंगल, ये जो इक्वेशन 1 है और इक्वेशन 2 है, इनको हम ऐड करेंगे, लेफ्ट में लेफ्ट साइड ऐड करनी है और राइट में राइट साइड ऐड करनी है। तो देखिए यहाँ से लेफ्ट साइड पे एंगल 1 और एंगल 3 आएगा और राइट साइड पे है एंगल 2 और एंगल 4, तो यहाँ पर प्लस का साइन लगेगा। अब देखो आप यहाँ से कि एंगल 1 और 3 आ रहे हैं हमारे लेफ्ट साइड पे, तो यहाँ पर देखिए 2 और 4 के साथ बीच में एंगल 5 है, तो हम इसमें ऐड करेंगे add angle 5 on both sides. तो देखिए दोनों साइड पे हमने लेफ्ट और राइट पे एंगल 5 ऐड करना है यहाँ इस इक्वेशन में। तो यहाँ से देखिए एंगल 1 प्लस एंगल 3 लिख के प्लस में एंगल 5 लिखेंगे is equal to angle 2 plus angle 4 plus angle 5। अब देखो यहाँ से एंगल 2 प्लस एंगल 4 प्लस एंगल 5, ये एक स्ट्रेट लाइन पे बन रहे हैं ये तीनों एंगल, तो इनका सम 180 डिग्री होगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे angle 2 plus angle 4 plus angle 5 is equal to 180 degree. इसका रीज़न हम लिखेंगे एंगल्स ऑन स्ट्रेट लाइन।
अब देखो जब ये angle 2 plus angle 4 plus angle 5 180 degree के हैं, तो हमने यहाँ पर ये left side as it is लिखी, angle 1 plus angle 3 plus angle 5, और इसकी जगह आपको पुट करना है angle 2 plus angle 4 plus angle 5 की जगह 180 डिग्री। तो देखिए यहाँ से angle 1 plus angle 3 plus angle 5 is equal to 180 degree आ गया। ये एक ट्राइंगल में यही बने हुए हैं और हमें यही प्रूव करना था। सो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हमने पढ़ा एंगल सम प्रॉपर्टी को, जो कि Theorem 6.7 है। So thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।